हाय दोस्तों, घरेलू उपकरण सलाहकार प्रस्तुत करता है ऑस्मोसिस सिस्टम आरओ। यह कैसे काम करता है वीडियो तैयार किया मोहन चंद्र पपने में सभी का स्वागत है। कृपया पूरा वीडियो देखें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें। ऑस्मोसिस सिस्टम यह कैसे काम करता है? एक आरओ सिस्टम के हिस्से, प्रवेश द्वार का कपाट। सबसे पहले, एक इनलेट वाल्व मुख्य पानी की आपूर्ति और रिवर्स ऑस्मोसिस सिस्टम के बीच स्थित होता है ताकि आपूर्ति लाइनों के माध्यम से सिस्टम में तरल हो सके। बैकफ्लो रोकथाम वाल्व, पूर्व फ़िल्टर, रिवर्स ऑस्मोसिस मेम्ब्रेन, नाली, प्रवाह अवरोधक और पंप, भंडारण टंकी, अंतिम फ़िल्टर। ऑस्मोसिस पानी के स्वास्थ्य लाभों के बारे में कुछ विरोधाभासी जानकारी ऑनलाइन मिल जाए, लेकिन यह माना जाता है कि डी-मिनरलाइज्ड पानी पीना स्वस्थ नहीं है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एक अध्ययन किया जिसमें अखनिजीकृत पानी पीने से जुड़े कुछ स्वास्थ्य जोखिमों का पता चला। जोखिमों में से कुछ में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएँ, हड्डियों के घनत्व के मुद्दे, जोड़ों की स्थिति और हृदय रोग शामिल हैं। डब्ल्यूएचओ अध्ययन की ऑनलाइन समीक्षा करने के लिए नीचे संदर्भ देखें। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले खनिजों को हटाने से भी पानी बेस्वाद हो जाता है। कई लोगों को इस प्रकार अपने आरओ में तरल खनिज जोड़ना पड़ता है। स्वाद बढ़ाने के लिए पानी। टू। पानी आमतौर पर अम्लीय होता है। प्राथमिक कारणों में से एक आरओ पानी अस्वस्थ है क्योंकि खनिजों को हटाने से पानी अम्लीय हो जाता है, अक्सर 7.0 पीएच से नीचे। अम्लीय पानी पीने से रक्त में एक स्वस्थ पीएच संतुलन बनाए रखने में मदद नहीं मिलेगी, जो थोड़ा क्षारीय होना चाहिए। स्रोत के पानी और विशिष्ट आरओ के आधार पर प्रणाली का इस्तेमाल किया आरओ का पीएच। पानी लगभग 3 पीएच बहुत अम्लीय से 7.0 पीएच तटस्थ तक कहीं भी हो सकता है। अधिकांश आरओ 5.0 से 6.0 पीएच की सीमा में है। 7.0 पर जल परीक्षण तब होता है जब आरओ प्रणाली में जोड़ा गया पुनर्खनिजीकरण तत्व था। प्राकृतिक स्वास्थ्य और चिकित्सा समुदायों में शरीर में एसिडोसिस के कारण सेलुलर ऑक्सीजन की कमी के कारण हुआ था। चिकित्सा अनुसंधान ने यह भी निर्धारित किया है कि अम्लीय पानी, साथ ही अन्य अम्लीय पेय पीने से अक्सर शरीर में खनिज असंतुलन होता है। डब्ल्यूएचओ के अध्ययन के अनुसार कम खनिज पानी ने ड्यूरेसिस गुर्दे द्वारा मूत्र का उत्पादन औसतन 20% बढ़ा दिया और शरीर से सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों के उन्मूलन में उल्लेखनीय रूप से वृद्धि की। थ्री। कुछ महत्वपूर्ण संदूषकों को हटाया नहीं जाता है। जबकि रिवर्स ऑस्मोसिस पानी में विभिन्न प्रकार के दूषित पदार्थों को हटाने के लिए प्रभावी है, रिवर्स ऑस्मोसिस झिल्ली अकेले वाष्पशील कार्बनिक रसायन वीओसी, क्लोरीन और क्लोरामाइन, फार्मास्यूटिकल्स और नगरपालिका के पानी में पाए जाने वाले कई अन्य सिंथेटिक रसायनों को नहीं हटाती है। हालाँकि कुछ आर ओ सिस्टम में अब multi stage filtration media R O membrane के अलावा है, जैसे कि एक्टिवेटेड कार्बन, जो क्लोरीन और कुछ कीटनाशकों को हटा देता है। यदि आपके पास वर्तमान में रिवर्स ऑस्मोसिस सिस्टम है तो क्या करें?
यदि आपके पास वर्तमान में एक रिवर्स ऑस्मोसिस सिस्टम है और इसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं है तो यह अनुशंसा की जाती है कि आप अपने आरओ में रिमिनरलाइजेशन कार्ट्रिज या एड ऑन प्राप्त करें। प्रणाली यदि यह संभव नहीं है या बहुत महँगा है तो आप अपने आरओ में तरल आयनिक खनिज जोड़ सकते हैं। पेयजल, हालाँकि ऐसा करना उतना फ़ायदेमंद नहीं होगा जितना कि प्राकृतिक रूप से खनिज युक्त पानी पीना, लेकिन यह शरीर में एसिड क्षारीय संतुलन के साथ कुछ हद तक मदद करेगा। अब क्या होगा यदि आप हमेशा अपने साथ स्वच्छ, सुरक्षित और क्षारीय पानी रखना चाहते हैं? आप अपने आरओ डिस्पेंसर से पानी की बाल्टी और बोतलें अपने साथ कहीं भी नहीं ले जा सकते हैं। अब क्या होगा यदि आप हमेशा अपने साथ स्वच्छ, सुरक्षित और क्षारीय पानी रखना चाहते हैं? आप अपने आरओ डिस्पेंसर से पानी की बाल्टी और बोतलें अपने साथ कहीं भी नहीं ले जा सकते। यह वह जगह है जहाँ सेशेल जल निस्पंदन समाधान आदर्श और सही समाधान है। सेशेल जल निस्पंदन उत्पाद विभिन्न अनुप्रयोगों के लिए फाइव अलग अलग फिल्टर पोर्टेबल और वहनीय दुनिया भर में कई विश्वसनीय प्रयोगशालाओं द्वारा परीक्षण किया गया एक एप परीक्षण प्रमाणित पंजीकृत उत्पाद। पेटेंट और निर्मित केवल संयुक्त राज्य अमेरिका सख्त गुणवत्ता नियंत्रण के साथ है। 99.9999% दूषित पदार्थों, क्लोरीन, फ्लोराइड और भारी धातुओं को हटाता है। खराब चीज़ों को हटाता है लेकिन हमारे शरीर के लिए अच्छी चीज़ें खनिजों को बरकरार रखता है। यह हर व्यक्ति और घर के लिए एक दिमाग वाला विकल्प है। धन्यवाद। अगर हमारे लिए कोई सुझाव देना है तो कृपया हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें plus nine one nine three one two eight three nine three four five. हाय दोस्तों, घरेलू उपकरण सलाहकार प्रस्तुत करता है ऑस्मोसिस सिस्टम आरओ। यह कैसे काम?